हाय दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग। और इस वीडियो में बात करते हैं सेक्शन 41 सी के बारे में। और दोस्तों इस सेक्शन को पढ़ने के बाद आप अपनी फैक्ट्री इंडस्ट्री के अंदर ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कि हजार्ड का प्रोसेस कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम बात करेंगे दोस्तों कि जो स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है of the occupier in relation to hazardous process, तो आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है वो हजार्डस प्रोसेस जो आपकी इंडस्ट्री के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले बात आ रही है कि आप जिस इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, राइट, तो उस इंडस्ट्री में आपको पहली बात ये देखना है कि क्या-क्या एलिमेंट्स यूज हो रहा है, ठीक है। जैसे कि बात करूं, जैसे कि date of the health record, कोई भी इंडस्ट्री के अंदर आपका वर्कर्स आता है तो उसका आप मेडिकल टेस्ट करते हो, राइट। इसमें कोई आप शर्माने की बात ही नहीं है क्योंकि आप मेडिकल टेस्ट कर रहे हो, हर वो वर्कर्स हो या फैक्ट्री के अंदर एम्प्लॉय आ रहा हो तो आप क्या कर रहे हो, उसका मेडिकल टेस्ट देख रहे हो, ठीक है। मेडिकल टेस्ट करने के बाद आपकी इंडस्ट्री में मान के चलो केमिकल है, टॉक्सिक गैसेस है, वो ऐसे सब्सटेंस हो रहे हैं, यूज हो रहे हैं जो फैक्ट्री के अंदर यूज हो रहे हैं। जैसे वाटर ट्रीटमेंट के लिए आप क्लोरीन का यूज कर रहे हो तो डेफिनेटली तो वो हजार्डस सब्सटेंस है हमारा, ठीक है। तो उस क्लोरीन को हैंडलिंग भी करता होगा मैन पावर, ठीक है। उस क्लोरीन को हम प्रॉपरली क्या करते हैं, सुपरविजन भी करते हैं, देखते भी हैं प्रॉपरली, उसका एमएसडीएस बना के रखते हैं फैक्ट्री के अंदर प्रॉपरली प्रिस्क्राइब्ड मैनर्स के अंदर। तो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारी हजार्डस प्रोसेस के अंदर। अब इस हजार्डस प्रोसेस के अंदर क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये आपको इस इमेज में दिखाई दे रहा है, ये हमारा एक हजार्डस प्रोसेस, हजार्डस प्लांट है केमिकल का। अब यहाँ पे सारे प्रोसेस चल रहे हैं, ठीक है। इन केस कोई ऐसी गैस है जो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, अगर वो लीकेज हो जाती है तो लीकेज होने की वजह से क्या होगा, एनवायरनमेंट खराब हो जाएगा। और उस एनवायरनमेंट खराब होने की वजह से लोगों के हेल्थ से क्रोनिक डिजीज, क्रोनिक इफेक्ट हो सकता है। तो इसलिए इस सेक्शन के अंदर 40C के अंदर हजार्डस प्रोसेस के जितने भी अप्लायंस है वो बात की गई है। अब आपको बता दूं कि अगर हजार्डस प्रोसेस है तो आपको मेडिकल फैसिलिटी भी देना होगा। तो फैक्ट्री के अंदर आपने देखा होगा एक मेडिकल ऑफिसर, मेडिकल डॉक्टर जरूर एप्लीकेबल होता है, अवेलेबल होता है। वो डॉक्टर का काम क्या होता है, उस डॉक्टर का काम होता है मेडिकल ट्रीटमेंट देना, चाहे वो वर्कर्स हो चाहे एम्प्लॉय हो, ठीक है। तो आपको ये बात समझनी है, सेक्शन सी के अंदर ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल होती है। और थोड़ा सा पॉइंट बात करते हैं कि यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन की बात किया मैंने, तो medical examination of the workers, उनको ये चीज़ चाहिए ही चाहिए, ठीक है। फैक्ट्री एक्ट में सारा कुछ मेंशन है। और एक बात और बता दूं जैसे कि किसी भी वर्कर्स को आप जॉब स्पेसिफिक जॉब असाइन करने जा रहे हो, हैंडलिंग करने के लिए आप दे रहे हो कोई भी मटेरियल या कोई भी हजार्डस प्रोसेस, तो उसके दौरान मान के चलो कि आ, उस इंटरवल के दौरान उसमें आपको पता होना चाहिए कि जैसे आप कुछ काम करा रहे हो तो कंटिन्यूसली वो ट्वेल्व मंथ तक नहीं करना चाहिए। कभी भी होता है ना कि हम एक वर्कर से वही वही काम करा रहे हैं कंटिन्यूसली, तो ये भी सारी चीज़ें मेंशन है इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, हम ध्यान नहीं देते। जैसे मान के चलो कि दोस्तों ये हमारा एक प्लांट है, सीमेंट का प्लांट है, तो सीमेंट प्लांट में क्या ज़्यादा होता है, हमारा डस्ट उड़ता है, ठीक है। तो अब मान के चलो कि कोई इंडस्ट्री में है, प्रोसेस चल रहा है और वहाँ पे उस प्रोसेस के दौरान ध्यान से देखो, ये हमारा हो गया RM section area raw material, यहाँ पे वो सारे रॉ मटेरियल्स यूज होते हैं जैसे फ्लाई एश सेलो हो गया, सारे सीमेंट हो गए। तो ये यहाँ से एश सेलो हम डालते हैं, उसको पल्वराइज करके थ्रू पाइपलाइन हम क्या करते हैं, उसको उसका प्रोडक्शन हम करते हैं। तो पाइपलाइन में सारा प्रोसेस हो रहा है। अब इस प्रोसेस के दौरान हजार्ड की पॉसिबिलिटी क्या है, पॉसिबिलिटी क्या है कि मान के चलो यहाँ से कोई प्रोसेस हो रहा है और प्रोसेस होने के दौरान इस पाइप में कोई फट गया, चीज़ें फट गई, यहाँ से कोई लीकेज होगा, एक प्रोसेस हजार्ड यहाँ पे आ गया। दूसरा मान के चलो यहाँ से हमारी दूसरी लाइन गई है, वो केमिकल की लाइन गई हुई है, यहाँ से कोई लीकेज हो गया तो एक प्रोसेस हजार्ड हमारे हमें यहाँ पे मिल गया, ठीक है। फिर आने जाने के बाद इस केमिकल को हमें दूसरे चैम्बर में डालना पड़ता है, वहाँ पे कुछ लीकेज हो गया तो एक हजार्ड यहाँ पे हो गया। तो इंडस्ट्री के अंदर जो भी प्रोसेस चल रहा है उस प्रोसेस हजार्ड को हमको आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो ये सारा हमारा जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस के दौरान सारी चीज़ें आपको फाइंड आउट करनी है। अगर केमिकल यूज हो रहा है, ठीक है, मान के चलो केमिकल क्या क्या होता है, कि मतलब कि ये हमारा हजार्डस वेस्ट गया यहाँ पे, यहाँ से जाने के बाद फिर इसको प्यूरीफाई किया गया, प्यूरीफाई करने के बाद हम इसको ट्रीटमेंट करते हैं, ट्रीटमेंट करने के बाद हम इसको दोबारा से यूटिलाइज करते हैं, ठीक है, ये साइकिल हो गई। तो इंडस्ट्री के अंदर ऐसे ही साइकिल काम करती है, ठीक है। इसमें नहीं, लेकिन अगले वीडियो में मैं आपको केमिकल हजार्ड प्रोसेस का सारा फ्लो चार्ट डायग्राम बताऊंगा, सो that आपके माइंड में पिक्चर बैठ जाए, ठीक है। और दोस्तों ये सेक्शन 41 सी बहुत इंपॉर्टेंट है, आरएलआई आपने किया है, गवर्नमेंट की एग्जाम दे रहे हो, ओएनजीसी में जाना चाहते हो, ऑयल गैस में जाना चाहते हो, ये सारे क्वेश्चन पुटअप रहते हैं कि किस सेक्शन के अंदर हजार्डस प्रोसेस एप्लीकेबल है, राइट। तो ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों ये था हमारा सेक्शन 41 सी। तो आपको ये पता होना चाहिए हजार्डस प्रोसेस कैसे आइडेंटिफाई करते हैं और क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and all the best.